हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 का यूनिट 4 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे राष्ट्रीय आंदोलन जन आधारित राजनीति अवस्था 2। देखो, राष्ट्रीय आंदोलन किस तरह से आगे बढ़ रहा था, ठीक है, हम अंग्रेजों के खिलाफ किस तरह से लड़ रहे थे उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। किस तरह से मास फेज जो पूरा कनेक्ट हो रहा था, लोग किस तरह से कनेक्ट होते जा रहे थे नेशनल मूवमेंट के अंदर में, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। इस यूनिट के अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, उन लेसन्स के बेसिस पे किस तरह के टॉपिक्स बन रहे हैं, उन टॉपिक के बेसिस पे क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, उनके पैटर्न क्या हो सकते हैं और उनका आंसर हम शॉर्ट में डिस्कस करेंगे। ये बहुत ज़्यादा यूजफुल वीडियोस होने वाली हैं सारी। आप कम समय में एक पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर में क्या-क्या टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है उसके बारे में जान पाओगे और उन्हीं टॉपिक को पढ़कर अच्छे नंबर ला सकते हो, सिलेबस को अपने कवर कर सकते हो। उतना समय है नहीं हमारे पास कि हम एक एक चैप्टर को डिटेल में पढ़ें, ठीक है। तो एक तरह का सेलेक्टिव स्टडी है, आप वीडियो को जरूर देखें और लास्ट तक देखें जिससे आपको समझ में आए, और सारे यूनिट की वीडियो देखें जिससे आपको समझ में आएगा। और जो भी आपका रिस्पॉन्स रहेगा उसके बाद ही मैं अगली वीडियो डालूंगा। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो यूनिट को तो हमने समझ लिया कि राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर में किस तरह से मास कनेक्ट हुआ लोगों का, किस तरह से लोग इससे कनेक्ट हो रहे थे उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। किस तरह से जन आधारित, जन मतलब क्या, लोग, लो, जन आधारित राजनीति बनती गई, ठीक है, राष्ट्रीय आंदोलन, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला जो चैप्टर आता है, चैप्टर नंबर 15 की हम बात करते हैं, जहाँ पे हम बात करते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में, ठीक है। सविनय अवज्ञा आंदोलन है क्या, तो इसकी जो शुरुआत होती है 1922 में की जाती है सविनय अवज्ञा आंदोलन का, जिसमें इसका सिंपल सा मतलब ये रहता है कि भैया हम आपकी बात को नहीं मानेंगे। अवज्ञा आंदोलन मतलब हम आपकी बात को मानने से मना कर देंगे। गवर्नमेंट ने कुछ बोला तो गवर्नमेंट कौन थी उस समय पे, ईस्ट इंडिया कंपनी जा चुकी थी और क्वीन के हाथ में पूरा शासन था, क्वीन के द्वारा चलाया जा रहा था। तो क्वीन, क्वीन के थ्रू कोई भी रूल रेगुलेशन पास किया गया कि ये चीज़ें ऐसे चलेंगी, वहां पर अगर उन्होंने कुछ बोला है तो उसको हमने मानने से इनकार कर दिया, अवज्ञा कर दिया, उसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन आता है, ठीक है। सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या है या फिर असहयोग आंदोलन क्या है। असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन, यहाँ पे दो चीजें रहती है, तो दोनों को आपको पढ़ के चलना होगा। सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, दोनों को आपको थोड़ा सा पढ़ना होगा। 1922 के अंदर में इसको स्थगित किया गया था, स्थगित किया गया था सॉरी। और इसके अंदर में दो टॉपिक रहते हैं, पहला तो सविनय अवज्ञा आंदोलन या असहयोग आंदोलन क्या था वो, दूसरा टॉपिक ये रहता है कि इसकी सफलता और असफलताओं को बताइए, ठीक है। तो उसको आप थोड़ा सा पढ़िएगा जिससे आपको समझ में आए। यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट टॉपिक रहते हैं। दूसरे यहाँ पे हम बात करें अगले चैप्टर की ओर, तो यहाँ पे बात करते हैं संवैधानिक विकास के बारे में कि किस तरह से संवैधानिक विकास हुआ, ठीक है, किस तरह से आगे बढ़ा। तो यहाँ पे संवैधानिक विकास के अंदर में एक टॉपिक बनकर आता है साइमन कमीशन का, कि साइमन कमीशन है क्या। टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है कि साइमन कमीशन है क्या, ठीक है। तो 1927 के अंदर में जॉन, सर जॉन साइमन के द्वारा मतलब ये साइमन कमीशन लाया गया था, उनके नाम पर साइमन कमीशन रखा गया। एक तरह की कमेटी थी साइमन कमीशन की, ठीक है, साइमन कमीशन की कमेटी थी और वो 1927 में सर जॉन साइमन के द्वारा लाया गया था।
इसके अंदर में कुछ रूल रेगुलेशन पास किए गए थे कि ये चीज़ें ऐसे चलनी चाहिए, भारत के अंदर में चीज़ें होनी चाहिए। उसके विरोध में लोगों ने किस प्रकार से प्रदर्शन किया, क्या क्या चीज़ें हुई, क्या साइमन कमीशन के अंदर में क्या चीज़ें थी, उसके बारे में आपको यहाँ पे पढ़ने के लिए मिलेगा, तो वो पढ़िएगा। टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है अक्सर, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन रहता है हमारा, अगला चैप्टर जो रहता है वो कांग्रेस मंत्रिमंडल का रहता है कि कांग्रेस मंत्रिमंडल की उपलब्धियाँ क्या थी। अब देखो उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर में चुनाव होते हैं, आम चुनाव ब्रिटेन सरकार के द्वारा किया जाता है भारत के अंदर में, ठीक है, और वहाँ पर कांग्रेस की विजय होती है उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर में। तो इनकी जो मंत्रिमंडल होती है इसकी उपलब्धियां क्या रहती है, क्या चीज़ें रखी गई। तो इन्होंने सबसे पहले तो यहाँ पे टारगेट करते हैं कि ये वेतन को दिखाएंगे कि वेतन की आवश्यकता है, वेतन के साथ साथ अवकाश की जरूरत है, छुट्टी की जरूरत है, ठीक है, रोजगार की जरूरत है, शिक्षा की जरूरत है। तो इस तरह के कई सारे मुद्दों को लेकर खड़े होते हैं और उनके ऊपर में वर्क करना शुरू करते हैं। तो ये उपलब्धियां के तौर पर यहाँ पे बता सकते हो। इसके अंदर में यही एक टॉपिक रहता है, टिप्पणी बेस ये भी क्वेश्चन आ जाता है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 18, जहां पे हम बात करते हैं उन्नीस सौ तीस के दशक में वैचारिक फलक, ठीक है, किस तरह से जो अलग अलग आइडियोलॉजीज थे उनका किस तरह से उन्नीस सौ तीस के अंदर में उदय होता है उसके बारे में बात किया जाता है। वैचारिक फलक क्या थे, तो यहाँ पे ना टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन यहाँ पे भी आता है। डांडी मार्च क्या है उसको लेकर आ जाता है। जैसे डांडी मार्च की बात करो तो टोटल अठहत्तर लोगों के द्वारा डांडी मार्च में भाग लिया गया था, दो सौ चालीस मील चला गया था पैदल और चौबीस दिन के अंदर में ये कंप्लीट हुआ था, ठीक है, चौबीस दिन के अंदर में कंप्लीट हुआ था। बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को ये स्टार्ट हुआ था, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को, और जाकर अप्रैल में खत्म हुआ था, छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को, ठीक है। यहाँ पे नमक बनाकर यहाँ पे खत्म किया गया था इसको, डांडी मार्च को खत्म किया गया था। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आ जाता है कि डांडी मार्च है क्या, उसके बारे में बताइए। वैचारिक फलक मतलब क्या है, अलग अलग किस तरह के आइडियोलॉजीज थे, किस तरह से वर्क कर रहे थे उन्नीस सौ तीस के दशक में, वो आपको यहाँ पे बताना है। तो उन्नीस सौ तीस की राजनीतिक दशा जो थी उसको यहाँ पे एक्सप्लेन करना होता है इस चैप्टर के अंदर में, पर एक ही टॉपिक बनकर आता है, ठीक है, कि डांडी मार्च है क्या उसको बताइए। तो ये आप यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हो। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर नाइनटीन, जहाँ पे हम बात करते हैं रियासतों में राजनीतिक लोकतांत्रिकरण, ठीक है, जो भी रियासत थे, ठीक है, जो भी राजवाड़े थे, रियासत थे, उसके अंदर में किस तरह से लोकतांत्रिकरण चल, चीजें चल रही थी उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया जाता है। तो इस चैप्टर के अंदर में दो टॉपिक आते हैं। पहला टॉपिक जो रहता है, पहला टॉपिक रहता है कि ब्रिटिश भारत में रियासत राजवाड़ों की प्रवृत्ति। जो ब्रिटिश राज था उस समय पे किस प्रकार से राजवाड़ों की प्रवृत्ति किस प्रकार की थी, ठीक है, राजवाड़ों का बिहेवियर किस प्रकार का था, ठीक है, नेचर किस प्रकार का था, उसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो जो भी राजवाड़े थे वो तानाशाही तौर एक प्रकार के थे, ठीक है, तानाशाही थे। राजवाड़े तानाशाही क्यों थे? तो इसका रीजन ये था कि राजवाड़ों के हाथ में सारी पावर थी, ठीक है, पावर, सारा पावर का जो मेन सोर्स था वो राजवाड़ों के हाथ में थे, और ईस्ट इंडिया कंपनी से ज़्यादा टैक्स वसूला करते थे, ठीक है, कर व्यवस्था उनका हाई था, ठीक है, तानाशाही प्रवृत्ति के थे, भू राजस्व व्यवस्था था, जमीनों पर उनका अधिकार होता था, स्वामित्व एक प्रकार से पूरा तरह से उनके ऊपर था, उनका था क्षेत्रों के ऊपर में। तो ये चीज़ें यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलती है। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से कंपेयर करोगे तो ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्रों में एक तरह से सुविधाएं मिलती थी, और वहाँ पे टैक्स व्यवस्था कम था, पर जो राजवाड़े थे वहाँ पे टैक्स व्यवस्था ज़्यादा था। तो एक क्वेश्चन तो ये बन जाता है कि ब्रिटिश भारत के अंदर में रियासत राजवाड़ों की प्रवृत्ति क्या है, और दूसरा क्वेश्चन ये बनता है कि राजवाड़ों की जनता द्वारा लोकतांत्रिकरण किस तरह से जो वहाँ के राजवाड़ों की जो जनता थी, राजवाड़ों की जो जनता थी वो लोकतांत्रिकरण की किस तरह से मांग करने लगी, ठीक है, किस तरह से क्या चीज़ें लागू की गई जो लोकतांत्रिकरण व्यवस्था को वहाँ पे दिखाता है। लोकतांत्रिकरण व्यवस्था क्या होता है, जहाँ पे लोगों अपने, लोग अपने अधिकार की बात करते हैं। तो लोकतांत्रिकरण व्यवस्था की अगर बात करोगे तो टोटल तीन चरण के अंदर में इसको पढ़ा जाता है। तीन चरण कौन कौन से होते हैं, तो 1910 का चरण होता है, ठीक है, 1910 का, 1920 का और 1930 का। इस तरह से तीन चरणों के अंदर में हम देखेंगे लोकतांत्रिक व्यवस्था को, आप इसको समझा सकते हो राजवाड़ों की। इसके अंदर में आता है प्रशासनिक सेवाओं की मांग की जाती है। जो राजा होते थे वो प्रशासनिक सेवाओं के लिए अलग-अलग तरह के ऑफिसर्स को नियुक्त करते थे, एग्जाम्स लिया करते थे, शिक्षा समूहों की नियुक्ति की जाती थी, ठीक है, रोजगार के लिए अलग अलग तरह की मांग की जाने लगी लोगों से, ठीक है, लोक परिषद, लोगों की जो भी फीलिंग्स हैं, जो भी मैटर्स हैं वो लोक परिषद के अंदर सॉल्व किया जा सके, लोक न्यायालय की स्थापना की जा सके, सरकारी रोजगार व्यवस्था लाई जा सके, इनके बारे में बात किया जाने लगा। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो लोकतांत्रिकरण को दर्शाती हैं। तो यहाँ पर राजवाड़ों में किस प्रकार से लोकतांत्रिकरण हुआ, एक क्वेश्चन ये बनकर आ जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, इसको पढ़िएगा। इस पूरे यूनिट की बात करूं मैं तो इस पूरे यूनिट के अंदर में दो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहते हैं। पहला तो ये रहता है चैप्टर आपका पंद्रहवां चैप्टर सविनय अवज्ञा आंदोलन का क्या है वो, और लास्ट का रियासती, रियासतों में राजनीतिक लोकतांत्रिकरण, ठीक है, ये दो क्वेश्चन रहते हैं, इनको जरूर पढ़िएगा इन दोनों टॉपिक को थोड़ा ध्यान से। बाकी जितने भी टॉपिक्स हैं वो टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के ही हैं, टिप्पणी ही ज़्यादातर आते हैं इनके अंदर में से, तो आप इसको रफली देख सकते हो टिप्पणी के लिए। बाकी ये दोनों चैप्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट इस यूनिट के अंदर में रहने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपके लिए वैल्यूबल है, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। हमें भी बहुत ज़्यादा हेल्प होती है आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से, हम भी मोटिवेट होते हैं, हम भी और वीडियो बनाने के लिए वर्क करते हैं, ठीक है। तो और आपके लिए बेनिफिट होगा, और भी वीडियोस हम बना पाएंगे जल्दी जल्दी। आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अपने सभी दोस्तों तक पहुंचाएं, ये ज़्यादा जरूरी होता है। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. और जो भी आपका रिस्पॉन्स रहेगा इस वीडियो के ऊपर में, उसके बाद ही मैं अगला वीडियो डालने वाला हूँ। तो thank you so much, bye bye, take care, all the best.